Hello everyone, today we'll talk about ECG leads. उससे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि हमारी बॉडी के अंदर, हार्ट के अंदर इलेक्ट्रिकल इवेंट्स होते हैं। वो इलेक्ट्रिकल इवेंट्स जो होते हैं वो ECG लीड डिटेक्ट करती है, ठीक है। इलेक्ट्रिकल इवेंट्स क्या होते हैं, जैसे कि हमारे वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन हो गया, एट्रियल रिपोलराइजेशन हो गया। अब ये जो डीपोलराइजेशन रिपोलराइजेशन वाली चीज़ें हैं ये होती तो आयंस की वजह से है ना। हम बोलते हैं कि सोडियम अंदर जाता है, पोटेशियम बाहर आता है, ये सब चीज़ें हैं, बट मतलब नेगेटिविटी आई, हाइपरपोलराइजेशन हो गई, डीपोलराइजेशन हो गया, तो these are all electrical changes, right, because of the ions positively negatively. तो फिर उनकी वजह से हमारे बॉडी के अंदर इलेक्ट्रिकल इवेंट्स होते हैं। अब हमारी बॉडी जो है वो एक अच्छी सी कंडक्टर है। अच्छा कंडक्टर मतलब कि उसमें यहाँ पे अगर कोई इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी होगी तो वो हमारे पूरी बॉडी में चली जाएगी, वो स्प्रेड हो जाएगा, वो जो करंट है वो पूरी बॉडी में स्प्रेड होगा, ठीक है। Now let's talk separately about heart में एक्चुअल में क्या होता है, ठीक है। अगर हम सिर्फ वेंट्रिकल की बात करें, ठीक है, वेंट्रिकल में सबसे पहले एक सेप्टल डीपोलराइजेशन होती है, that is marked by this arrow one, ठीक है। उसके बाद मेजर वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन होती है, मेजर मतलब जो मेन बल्क है वेंट्रिकल का उसमें, ठीक है, ये सारा area. Then third part, this is a basal part of the ventricle, तो फिर यहाँ पे होती है बेजल पार्ट में, ऑलराइट। अब हमें पता है कि मेजर जो वेंट्रिकल है, जो मस्कुलर और टफर जो हम बोलते हैं, मेजर जो है वो होता है लेफ्ट हैंड साइड में। तो जो मेन वेक्टर, ये जो आपको एरोज दिख रहे हैं ना, these are the vectors. ये वेक्टर्स क्या दिखा रहे हैं, ये दिखा रहे हैं डीपोलराइजेशन की वेव को कि वो कहाँ से कहाँ ट्रैवल कर रही है, ठीक है। अब जो मेन नेट निकल के आता है, मेन वेक्टर जो निकल के आता है इसका लेफ्ट और राइट का, ये क्योंकि ये सारे जो वेक्टर्स हैं, ठीक है, ये वाले इधर से लेकर ये येलो वाले सारे इधर के इधर जो मेन वेंट्रिकल को कर रहे हैं वो एक ही टाइम पे होते हैं, साइमल्टेनियसली हो रहे हैं, तो इन सब वेक्टर्स को हम ऐड कर सकते हैं, ठीक है। इसीलिए मेन जो आती है वो left and left hand side की तरफ ये वेक्टर बनता है, वेक्टर का एंगल एरो, ठीक है। तो इस तरफ हमारे इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी ये वाली साइड पे आती है क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड पे हमें पता है मेजर है, ऑलराइट। देन अगर हम ईसीजी ऐसे ये हमने uh, एक इंसान बना दिया, ठीक है। अब हमने क्या किया, ये उसका हार्ट है, उसके हार्ट के अंदर ये मान लो ये वो वेंट्रिकुलर डीप वेंट्रिकुलर वेव डीपोलराइजेशन का वेक्टर है, ठीक है, जो इस साइड है। क्यों? क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड पे हमें प्रिडोमिनेंटली वेंट्रिकल उधर है। तो मान लो ये हमने देखनी है वेव, हमने क्या किया, ये एक इलेक्ट्रो ECG is electrocardiography, ठीक है। Electro means obviously electrical, cardio is heart, graph भी मीन्स हम इसको ग्राफ के पेपर के ऊपर उसको लेंगे, ठीक है।
अब ये हमने यहाँ पे गैल्वानोमीटर, ये हमने यहाँ पे पेपर के साथ कनेक्ट कर दिया। अब क्या होगा, जब यहाँ पे डिफ्लेक्शन आएगी तो ये जो नीडल है इसके साथ पेंसिल अटैच्ड होती है, ठीक है। मतलब ये यहाँ पे जो पेंसिल है वो क्या करेगी, जैसे ही यहाँ पे हमें कोई वोल्टेज या करंट हमें सेंस होगा तो व्हाट विल हैपन कि ये, ये जो नीडल है ये मूव करेगी, डिफ्लेक्ट करेगी पेपर पे, और जैसे जैसे ये डिफ्लेक्ट करेगी तो ये वाला जो पेपर है ये क्या करता है, ये मूव करता है, ये रोल करता रहता है। तो ये मूव करता है साथ साथ, तो यहाँ पे जैसे ये एरो ऐसे डिफ्लेक्शन होगी तो यहाँ पे पैटर्न बनता रहेगा, यहाँ पे वेव्स बनेंगी, ठीक है। वो हम डिस्कस करते हैं होता क्या है। अब अगर ये क्या किया हमने, ये वाली वायर हमने क्या की, ये नेगेटिव पोल हमने यहाँ पे लगा दिया, पॉजिटिव पोल हमने यहाँ पे लगा दिया, क्योंकि हमने कहा कि हार्ट जो है वो सिम सिमिलरली जो है उसकी करंट है पूरी बॉडी में, क्योंकि वो गुड कंडक्टर है तो स्प्रेड हो जाएगा, ठीक है। अब ये वाला जो करंट है वो ईसीजी मशीन ने पिक करना है। अब अगर हम नेगेटिव यहाँ पे लगा रहे हैं या फिर नेगेटिव हम मान लो यहाँ लगा रहे हैं, ठीक है, ए है वे एक ही बात, हमने क्या कर दिया, बस यहाँ की जगह शोल्डर से हटा के हमने यहाँ पे रख दिया, जो कि हमारे लिए कन्वीनियंट है। किसी के हैंड के ऊपर लगाना इज़ मोर कन्वीनियंट देन किसी के शोल्डर के ऊपर लगाना, ऑब्वियसली, ठीक है। तो हमने क्या किया, इसकी जगह ये वाली जगह है यही चीज़, बस हमने यहाँ पे उठा के हमने उसके हैंड पे लगा दिया, इधर नेगेटिव लगा दिया, ये हमने साइड पॉजिटिव लगा दिया। This is what side, this is left side and this is right side, ठीक है। अब जब करंट हार्ट में होगा तो इलेक्ट्रोड्स जो है वो आर्म्स वाली, ठीक है, यहाँ पे भी पोटेंशियल होगा। अब ये जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा ये ईसीजी मशीन जो है वो मेजर कर लेगी। जो पॉजिटिव इलेक्ट्रोड होती है उसको हम बोलते हैं एक्सप्लोरिंग इलेक्ट्रोड। कौन सी इलेक्ट्रोड? एक्सप्लोरिंग इलेक्ट्रोड, ये ढूंढती है, एक्सप्लोरिंग इलेक्ट्रोड, ओके। और ये जो वेक्टर हमने हमने ये जो मेन वेक्टर निकाला है इसको हम क्या बोलते हैं, Q R S vector. Q R S क्योंकि मीन है, और क्यू आर एस जो होती है वो वेंट्रिकल की डीपोलराइजेशन में वेव्स बनती हैं, ठीक है, क्यू आर एस वेक्टर। अब ये जो चीज़ है जिसमें ये ई सी जी की मशीन आई, साथ में आया ये एक इलेक्ट्रोड जो कि नेगेटिव साइड की यहाँ पे अटैच्ड है और एक पॉजिटिव इलेक्ट्रोड जो कि वायर से यहाँ पे अटैच्ड है। तो ये जो बनता है this is known as circuit. Circuit में क्या आते हैं, नेगेटिव और पॉजिटिव इलेक्ट्रोड्स जो कि एक साइड से इसमें ई सी मशीन से कनेक्टेड है और दूसरी साइड से जो कि हमारी बॉडी पे हमारे एक आर्म और दूसरी आर्म पे अटैच्ड है। तो ये पूरे चीज़ को हम क्या बोलते हैं, दिस इज़ नोन एज ये, this is known as circuit. Circuit, this is what, this is circuit. अब इसमें दो पोल्स हैं, एक नेगेटिव पोल एक पॉजिटिव पोल, और ये लिम्ब पे अटैच्ड किए हमने, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, bipolar बायपोलर लिम्ब, क्योंकि लिम्ब पे अटैच्ड है और बायपोलर नेगेटिव और पॉजिटिव है, दोनों ही इलेक्ट्रोड्स लगाई हैं, bipolar limb leads, bipolar limb leads इसका नेम। अब ये जो नेगेटिव और पॉजिटिव हमने यहाँ पे लगाया, अगर हम इसे अलग से बनाएं, मान लो नेगेटिव यहाँ पॉजिटिव यहाँ, ठीक है, और ये अटैच्ड है, ये अटैच्ड है यहाँ पे मशीन के साथ, ठीक है, ऐसे करके अटैच्ड है, तो ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव। अब ये जो लाइन बनती है ना नेगेटिव और पॉजिटिव की डायरेक्ट, मान लो ये वाली लाइन, ये वाली लाइन जो नेगेटिव और पॉजिटिव की बीच की लाइन बनती है, this line, this is known as axis, axis of lead, this is known as axis of lead. जो दो हमारी इलेक्ट्रॉड्स के बीच में, जो नेगेटिव पोल, दो पोल्स के बीच में, नेगेटिव और पॉजिटिव पोल के बीच में, the axis that is known as axis of lead. और ये सारा क्या हुआ हमारा circuit, जिसमें हमारे दो पोल्स आ गए, दो पोल्स नेगेटिव पॉजिटिव, जो कि एक साइड से मशीन से कनेक्टेड है और एक साइड से हमारे ऊपर लगे हुए हैं, that is this is known as circuit. और नेगेटिव और पॉजिटिव की ये वाली, सिर्फ ये वाली लाइन जो नेगेटिव और पॉजिटिव के बीच में, that is known as axis of the lead. तो इलेक्ट्रिकल Axis जो लीड की है वो कैसे पता लगती है? वो पता लगती है by placement of electrode in the body, कि हमने इलेक्ट्रोड यहाँ पे रखी है, हम इलेक्ट्रोड को यहाँ पे भी रख सकते हैं, हम इलेक्ट्रोड को कहीं पे भी रख सकते हैं। सो, इसके बारे में फर्दर डिटेल्स हम नेक्स्ट पार्ट में करते हैं। Thank you.